वेलकाम टुरिंग्वेशाउल दोस्तों आज हम IPU B8 के बारे में बात करेंगे IPU B8 का क्या पैटर्न है, क्या एक्जाम अनलेसिस है, कितने नंबर आप सीट्स है, कितने कॉलेज है और क्या पेपर पैटर्न होता है इन सब के बारे में आज हम डिटेल में डिसकस करेंगे, आप सबको ये भी पता होगा कि 2020 में जो IPU B8 का विपर हुआ था, उसमें और लिए रैंक 9 हमारी ही कोचिंग में दिया था, तो चलिए स्टार्ट करते हैं दिनली में रहते हुए अगर आप B8 के आप्शन की तलाश करेंगे, तो आपको एक आप्शन मिलेगा डेली यूनिवस्टी का, दूसरा IPU का मिलेगा, IPU इन फैक्ट ज्यादा पॉपुलर है डिउट से, तो पहले जो हम स्टार्ट करते हैं देखते हैं GGS IPU, यानि गुरग इस एक्टिबिलिटी क्रेटेरिया क्या है, 50% चाहिए होता है नॉन बीटिक और नॉन बीटिक के लिए, और जो बीटिक या बीए है या उसके इक्विलेंट रोने कोई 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 किया हुआ है, तो उनको 55% चाहिए होते हैं अपने जो भी रिस्पेक्टिव करते हैं, इस एक्जाम के पैटर्न की अगर मैं बात करूँ, तो इन फैक्ट आप देखोगे कि 2019 तक जो टाइम डियूरेशन था वो थ्री आर्ट था और नॉन फिफिटी हुआ करते थे, तो कुछ सर्टन क्रिटेरिया, सर्टन पैटर्न नहीं होता इस एक्जाम का लेकिन उमीद कर रहे हैं कि 2020 में जो चेंज़े जाये थे, वो 2021 में चलेंगे, तो उस पैटर्न 2020 में क्या था, मैं आपको बताओ, एक्जाम डियूरेशन था, तू और 30 मिनिट का, यह धाई गंटे का पेपर हुआ था, और सारे सेट के सबके लिए यह धाई गंटे का था, एक्सप आपको 4 मार्क्स मिल जाते हैं, निगेटिव पे आपको माइनस वान मिल जाते हैं, अगर एक पेपर पैटर्न की मैं बात करूं कि क्या-क्या विटेज होता है, तो इंग्लिश का विटेज 15 होता है, जिसमें सबस्यादा विटेज आपको बिलना चाहिए, वो कैड़री के से जीज का विटेज है, तो वह है logical reasoning का, तो आपको सबस्यादा अगर कहीं फोकस करना है, तो वह है logical reasoning, तो मैं फिर से repeat करता हूँ, English 15, LR 40, GK 25, और teaching aptitude 20% होता है, और ये exam duration, आप हम सब जानते हैं कि BA 2 year का program है, अगर मैं number of seats की बात करूं, तो आपको कहीं भी exactly number of seats declare नहीं मिल B8 का जो prospectus है, IPU, B8 का जो prospectus है, उससे ली गई information, हमारे बहुत से students appear हुए थे, all day rank 9 हमारा ही दिया हुआ है, तो हमें इस पूरी information, आप पिलकुल rely कर सकते हैं information के उपर, total 24 colleges है, और पर college 100 seats है, अगर top 4 college pick करना हो, अपने हिसाब से, हमें अपने हिसाब से, तो हम कैसे pick करेंगे, first college है, SCRT, government college है, दूसरा, MSI, जो मारादर सूरजबल है, जनकपुरी में, गीता रतन, रोहिनी में है, और हमने fourth पर रखा हुआ है, लापती मुंशी, लेकिन ये girls college है, अगर मैं students appeared की बात करूँ, तो total 4404, यानि 4404 students इसमें appear हुए थे, और इस बार, ये तब का हाल है, जब pandemic का साल था, तो इस बार ये number बढ़ने की पूरी की पूरी उमीद है, आईए अब paper analysis करते हैं इसका, आईए अब बड़ी बारीकी से समझते हैं, कि अगर आपको All India rank 10, या All India rank 20 तक चाहिए होता है, तो आपको क्या करना पड़ता है, बड़ी गौर से आप देख लिखेगा, टोटल 4404 students इस exam में बैठते हैं, जो All India rank 1, जो topper है, उनका score है 351, 87.75%, जो हमारे student है, जिनका रा मुकेश कुमार है, उन्होंने All India rank 9 achieved किया हुआ है, और उनका percentage है, 337, 84.25%, इन्होंने 11 question गलत किये थे, बाकि जो remaining था, वो छोड़ गिये थे, मतलब क्या है, कि आप देख सकते हो, जो topper का percentage है, वो 80 above score करना है, 85 to 80 के 20 में, तो अगर आप All India rank 10 तक लाना चाहते हो, तो आपको 80 to 85% score करना होगा, इसका मतलब है कि आपके पास जो score होगा आपका, लगबग 340 to 350, यानि 340 से 350 question में आपके सही होंगे, तो आपको All India rank 10 तक available हो जागा, अगर मैं All India rank 20 तक की बात करूं, तो ये percentage हो जाएगा 75 to 80 के बीच में, और आप average college चाहते हो, तो उस case में, आपके पास ये जो All India rank आपका होना चाहिए, जो percentage होना चाहिए आपका, ये percentage की बात करूं, All India rank 20 तक, All India rank 50 तक की percentage जो होना चाहिए, वो होना चाहिए 65 to 75%, अगर आपके questions स रही हैं, तो आपको आसानी से अच्छा college मिल जाएगा, तो आप सबको पता होगा कि चाहे वो UPBA हो, चाहे वो DUBA हो, चाहे वो UPBA हो, IPBA हो, हम इन सबके लिए आपको coaching प्रोवाइड करते हैं, और इंडिया rank 9 भी हमारा ही दिया हुआ है, तो अगर आपको लगता है कि आपको IPBA के लिए coaching के जरुवत है, तो इस given number पर आप call करके हमारा coaching जोइड कर सकते हैं, उमीद है ये information आपको पसंद आई होगी, और बीएड के related हर एक timely update आपको मिलते रहें कि प्लीज इस चैनल को subscribe करें, और इस वीडियो को अपने दोस्तों में साथ share करें, thank you so much.